हेलो फ्रेंड्स, आपका Gita's World में स्वागत है। और आज बच्चों का सबसे फेवरेट पास्ता बना रही हूँ, पर ये पास्ता सूजी का पास्ता है, इसलिए ये नुकसान नहीं करेगा। आप इसे बनाइए, बच्चों को खिलाइए, एकदम चाव के साथ बच्चे खाएंगे। और इसकी अब तैयारी करती हूँ, जिसके लिए मैंने टमाटर लिए हैं। यहाँ पे हमने चार टमाटर लिए हैं, जिसको अच्छे से हम इस तरह से गैस पर सेक लेंगे। सेका आप इस तरह से एक बार बना कर देखिएगा, बहुत अच्छा पास्ता बनकर तैयार होता है। और इस तरह से हम चारों तरफ से घुमा घुमा कर हम अपने टमाटर को सेक लेंगे। अब टमाटर हो गया है, इसे हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं। अब लेंगे एक capsicum. हमें बड़ी साइज़ का capsicum है, इसलिए हमने एक ही लिया है। इसे भी हम चारों तरफ से घुमा घुमा कर सेक लेंगे। और ये देखिए एकदम बढ़िया सा सिक गया है। अब इसे हम एक साइड देखिए छिलका इस तरह से हम इसे निकाल लेंगे। टमाटर का होगा या इसका, हम सबका छिलका इस तरह से चाकू के सहायता से हम निकाल देंगे। और ये देखिए बहुत ज़्यादा नहीं गला है, लेकिन ऊपर से सौंधा सौंधा ये जो महक आती है और ये जो स्मेल इसकी बनेगी ना, बहुत अच्छी खुशबू आती है। और इस तरह से एक बार आप बनाकर ट्राई करिएगा। और ये देखिए हमारा इस तरह से capsicum को हम छीलने के बाद रफली काट लेंगे, क्योंकि हमें इसे आगे पीसने का है। और ये हमारा भुजा हुआ टमाटर है और इसे भी हम जो है रफली काट लेंगे। और हम लेंगे अब प्याज। यहाँ पे हमने एक बड़ी मीडियम साइज़ की, बहुत बड़ी भी नहीं है बहुत छोटी भी नहीं है, हमने एक प्याज ली है, उसे भी हम रफली काट लेंगे। और यहाँ पे अब लेंगे हम यहाँ पे लहसुन। ये देखिए चार छः सात कलियाँ लहसुन की हैं और दो हरी मिर्च है। मिर्च आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं, बच्चों के लिए बनाइए तो स्किप भी कर सकते हैं। और ये देखिए अदरक है, अदरक है एक इंच जितना अदरक है, इसे भी हमने ले लिया है। अब इन सारी चीज़ों को हमारी तैयारी हो गई है। अब हम क्या करेंगे, एक मिक्सर जार लेंगे और इसमें इन सभी चीज़ों को जो हमने capsicum, टमाटर, प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च ये सब काटा था, इन सब चीज़ों को हम डाल देंगे मिक्सर जार में और उसे हम पीस लेंगे। अच्छे से पीस लेना है। अगर बहुत देखिए पेस्ट जैसा नहीं, हल्का सा दरदरापन रहेगा। ये देखिए इस तरह से पीस से तैयार हो जाएगा। अब इसे हम एक साइड में रख देंगे और अब चलेंगे गैस की तरफ। गैस पे एक बर्तन में पानी रख देंगे। हमने कढ़ाई ली है, उसमें पानी डाल दिया और डाल देंगे नमक। साथ में दो चम्मच हमने तेल डाल दिया है। जब अच्छे से खौलने लगेगा तब इसमें हम पास्ता डाल देंगे। पास्ता हमने इस जो बर्तन आपको दिखा रही हूँ उस बाउल से एक बाउल और आधा बाउल और यानी कि डेढ़ बाउल हमने पास्ता लिया है। और इसे हम अच्छे से बॉयल होने देंगे। बॉयल होने में इसमें यही देखना है कि आ, इसमें एक कन बाकी रहे, कच्चापन, यानी कि एकदम से नहीं हो जाने से हल्का सा आपको इसमें दिखाई देगा कच्चापन, आपको निकाल लेने का है। यानी एक हल्का सा, हल्का सा आप जब काटेंगे ना तो एकदम पता चल जाता है कि एकदम गला नहीं है, हल्का सा बाकी रहता है। तभी हम इसे छान लेंगे और ठंडे पानी से तुरंत धोकर एक साइड में रख देंगे।
अब फिर से हमने पैन रख दिया, उसी पैन में हमने तेल डाला है और साथ में हमने ढेर सारी लहसुन है, उसे हमने छोटे छोटे चॉप कर लिए हैं। और बहुत इसे जलाना नहीं है, हल्का हमको थोड़ा सा गुलाबीपन से भी पहले हम इसे होगा तभी हम प्याज डाल देंगे। फिर यहाँ पे हमने एक प्याज लिया, उसे भी काट लिया है। आप जिस भी चाहे उस शेप में काट सकते हैं हम। और यहाँ पे हमने ली है गाजर, ये एक गाजर है, उसे भी हमने थोड़ी सी लंबी साइज़ में आधी इंच से जितना, एक इंच जितना हमने लंबा रखा है और उसे भी काट लिया। प्याज के साथ हम गाजर को भी भूज लेंगे। अब हमने यहाँ पे एक capsicum और ली है, ये जो है मीडियम साइज़ की capsicum है, इसे भी हमने छोटे-छोटे काट लिए हैं। अब इन सब चीज़ों को डाल के अच्छे से भूज लेंगे। और ये है मकई के दाने, Corn, ये हमारे फ्रोज़न है इसलिए हम इसे सबसे लास्ट में डाले हैं। अगर फ्रेश है तो आप पहले डाल दीजिए या तो हल्का सा बॉईल करके डाल दीजिए। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से हम भूज लेंगे। अब इसके बाद हम यहाँ पे नमक डालेंगे। नमक हमें ध्यान रखना है कि जो है हमने पास्ता उबाला था तो उसमें भी हमने नमक डाला था, और पास्ता का जो पानी है ना हम उसे फेंकेंगे नहीं, उसे भी बचा के रखेंगे क्योंकि वो भी आगे काम में आता है। तो नमक हमें ध्यान से डालना है। ये हमने यहाँ पे डाला है काली मिर्च, Black pepper, उसे भी हमने कूट के एकदम फ्रेश कूट के डाला है, उसका स्वाद बहुत अच्छा आता है पास्ता में, आप ज़रूर डालेंगे। और ये है chilli flakes. Chilli flakes हमने यहाँ पे एक चम्मच जितना डाला है, आप अपने स्वाद अनुसार करिए क्योंकि हमने हरी मिर्च का भी यूज़ किया है, तो आप मिर्च किसके लिए बना रहे हैं या आपको कैसा तीखा चाहिए उस हिसाब से यूज़ करिएगा। ये है एक टमाटर, इसे भी हमने छोटे-छोटे काट लिए हैं, ये भी मीडियम साइज़ का ही टमाटर है, इसे भी हमने काट लिया है। अब इन सारी चीज़ों को डाल के करेंगे। टमाटर हमें सबसे बाद में डालना है क्योंकि टमाटर बहुत जल्दी गल जाता है और बहुत ज़्यादा हमें गलाना नहीं है। अब ये देखिए हमारे पास पास्ता सॉस है, हमने यहाँ पे एक दो चम्मच भर के डाली है। इसका भी तीखा बनाएगा, नमक है इसमें, इसलिए आप जब भी नमक या तीखा जो आप बनावें वो अपने स्वाद अनुसार बनाएं कि आपको कितना तीखा चाहिए। हमने यहाँ पे हरी मिर्च, chilli flakes और साथ में पिज़्ज़ा, अरे सॉरी पास्ता सॉस डाला है। यहाँ पे हमने अब डाला Oregano. इन सब चीज़ों को मैं डाल चुकी हूँ। अब जो है हमने पेस्ट बना के जो रखा था, capsicum, प्याज और हरी मिर्च, अदरक, लहसुन, उन सब का पेस्ट अब यहाँ पे डाल देंगे। अब इसके साथ हम इसे सब मसालों के साथ इसे भूज लेंगे और इसे बहुत ज़्यादा नहीं भूजना है क्योंकि सभी हमने गैस पे भूज रख भूज कर ही इन सब चीज़ों को तैयार किया है, इसलिए टाइम नहीं लगता, फटाफट बनता है।
और ये देखिए खौलने लगेगा तब हम यहाँ पे ये डालेंगे एकदम फ्रेश मलाई। हमने अमूल फ्रेश मलाई ली है, अम, अमूल की आती है वो Cream ली है। आप चाहे तो घर की फ्रेश मलाई भी डाल सकते हैं, हमने Cream का यूज़ किया है। तो आप जो है ये देखिए ये एकदम creamy जो है ना, इसका creamy टेक्सचर जो आएगा, एक तो creamy जैसा हो जाएगा और साथ में थोड़ा ना पिंक पास्ता बनकर तैयार होता है। ये लुक्स आपको शायद दिख नहीं पा रहा होगा, पर बनने के बाद वो एक पिंक पास्ता जैसा बनकर ये तैयार हो जाता है। अब हम क्या करेंगे, Cream डालने के बाद इसमें डाल देंगे वो पास्ते जो हमने बना के बॉईल करके रखे थे। और ये देखिए एकदम अलग-अलग है, इसे आप छानने के साथ ही ठंडे पानी से धो दीजिए, वापस में चिपकेंगे नहीं। अब यहाँ पे हम डाल देंगे प्रोसेस चीज़ है, दो प्रोसेस चीज़ क्यूब वाली जो आते हैं वो हमने डाला है। तो यहाँ पे दो पीस हम डालेंगे, इन सब चीज़ों को भी डाल देंगे। और ये देखिए बच्चों को खिलाइए, अभी ठंडी आ गई और ऊपर से ये सूजी वाला पास्ता है, बिल्कुल नुकसान नहीं करेगा। और ये यहाँ पे अब यहाँ पे क्या है, हमें सूखा लग रहा है तो हमने जो पास्ता छाना था वो पानी बचा के रखी थी, उसी पानी को हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। आप उसे फेंका ना करें, उसे बचा के रखिए, पास्ता बनाते समय उसी का यूज़ करिए। बहुत अच्छा पास्ता बनकर तैयार होता है। और ये देखिए हमारा पास्ता भी अब बनकर तैयार हो गया है। बस लुक्स यमी, स्वाद यमी। और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, आप लोग मेरे वीडियो को फुल वॉच करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट्स करना ना भूलें। और जो नए लोग हैं प्लीज़ आप सभी लोग सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि नई नई रेसिपी आप तक पहुंचे। और आजकल ठंडी ठंडी सीज़नों में गर्मा गर्म इस तरह बना बना कर कभी भी बच्चों को दीजिए, आप खुद भी खाइए, मज़ा आ गया। लुक्स यमी, स्वाद यमी। और ऊपर से आप डाल दीजिए chilli flakes, थोड़ा सा Oregano, उसके और जो है Mozzarella cheese, ये सब डालकर ऊपर से बना दीजिए, बहुत ही अच्छा बनकर तैयार हो जाता है। वाह! और ये Mozzarella cheese हमने ऊपर से डाल दिया। और इसके बाद आप इसको थोड़ी देर बाद मिक्स कर दीजिए, इसे बनकर तैयार है पास्ता हमारा। और ये है सूजी का पास्ता, इसलिए ये नुकसान भी नहीं करेगा। आप बच्चों को खिलाइए, खुद खाइए, लुक्स यमी।